नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी संविधान डिटेल सीरीज है, जिसमें हम आपके पूरे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल में कवर कर रहे हैं। आज हमारी संविधान की सोलहवीं क्लास हम यहाँ पे कवर करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने राज्यपाल के बारे में बात करी थी, उनसे जुड़े हुए जो आपके इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे उनको हमने वहां पे कवर किया। अगर आपने पिछले वीडियोस को कवर नहीं किया है, आप उन सभी को प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज के वीडियो में हम राज्य की कार्यपालिका को ही कवर करेंगे। इसके अंतर्गत मुख्यमंत्री के बारे में बात करेंगे, मंत्रिपरिषद जो राज्यों की होती है इनसे क्या-क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपके जुड़े हुए हैं, राज्य महाधिवक्ता के बारे में आज के वीडियो में हम यहां पर बात करेंगे। देखिए, जो राज्य की कार्यपालिका होती है और केंद्र की कार्यपालिका होती है, केंद्र में आपके प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद आ जाती है, राज्यों में मुख्यमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद आ जाती है। काम करने की पद्धति, दोनों की व्यवस्थाएं, दोनों की शक्तियां लगभग बराबर हैं। प्रधानमंत्री की केंद्र के स्तर पर है, मुख्यमंत्री की राज्यों के स्तर पर है। जो यहां से आपके क्वेश्चन बनते हैं वो आर्टिकल को लेकर बनते हैं कि कौन सा आर्टिकल मुख्यमंत्री की नियुक्ति को लेकर है, कौन सा आर्टिकल मंत्रिपरिषद की नियुक्ति को लेकर है, कौन सा आर्टिकल कहता है कि मंत्रिपरिषद विधानसभा के प्रति उत्तरदायित्व है। उन्हीं आर्टिकल्स को यहां पर कवर करेंगे, क्योंकि जो पावर्स हैं वही लगभग लगभग समान है दोनों में, मंत्रिपरिषद चाहे वो केंद्र की हो चाहे वो राज्य की हो। जो आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं आर्टिकल को लेकर के और जो नए तथ्य हैं उनको हम आज के वीडियो में यहां पे कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले मुख्यमंत्री के बारे में बात करते हैं। देखिए, जो मुख्यमंत्री होता है किसी भी राज्य का, वो सरकार का मुख्य होता है और जो राज्यपाल होता है वो राज्य का मुखिया होता है। तो इन दो बातों को आपने यहां पर याद करना है। सरकार का प्रमुख कौन है? मुख्यमंत्री। और राज्य का प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल। और इसी बात को हम दूसरे तरीके से भी कह सकते हैं कि राज्य का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल होता है। और वास्तविक प्रमुख कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। दोनों एक ही बात है, क्वेश्चन आपको दोनों में वो घुमा फिरा कर देता रहता है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, आर्टिकल 164 में यह बात कही गई है। देखिए, संविधान में मुख्यमंत्री की नियुक्ति और उसके निर्वाचन के लिए कोई विशेष प्रक्रिया बताई नहीं गई है। सिर्फ आर्टिकल 164 में लिखा है कि राज्यपाल मुख्यमंत्री को नियुक्त करेगा। मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति होगी वो राज्यपाल के द्वारा करी जाएगी और फिर मुख्यमंत्री की सिफारिश पर मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करी जाएगी। ये कहता है आर्टिकल 164। इसको हम आगे अभी डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे।
अब क्योंकि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि राज्यपाल जिसको चाहे मुख्यमंत्री बनाते। राज्यपाल विधानसभा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को मुख्यमंत्री नियुक्त करता है, यानी जिस दल के पास बहुमत होगा उसी दल के नेता को सीएम बनाता है राज्यपाल। तो मुख्यमंत्री हो चाहे प्रधानमंत्री हो, इनकी नियुक्ति की जाती है, इस चीज को ध्यान रखना। जब ऐसी स्थिति आती है कि किसी भी दल को बहुमत प्राप्त नहीं है तो राज्यपाल फिर अपने विवेक का इस्तेमाल करता है और किसी भी दल को, जो बड़ा दल है, सबसे बड़ा दल है, चाहे गठबंधन है, उसको वो मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकता है उस दल के नेता को, और फिर उनको एक महीने का समय देता है कि आप अपना बहुमत यहां पर साबित करें। ठीक है, अगला पॉइंट है, संविधान के अनुसार मुख्यमंत्री विधानमंडल के दोनों सदनों में से किसी एक का सदस्य होना चाहिए। अब देखिए, जैसे केंद्र में है प्रधानमंत्री कहीं से भी हो सकता है, राज्यसभा से भी, लोकसभा से भी, ज्यादातर लोकसभा से होता है। उसी प्रकार मुख्यमंत्री विधान परिषद का भी बन सकता है, ऐसा नहीं कि विधान परिषद का कोई आपका मुख्यमंत्री नहीं बनेगा, यहां से भी बन सकता है और विधानसभा से आमतौर पर होता है। विधान परिषद से कई सारे व्यक्ति हैं जो ऐसे हैं जो मुख्यमंत्री बने हैं, जैसे उन्नीस सौ बावन में सी राजगोपालाचारी मद्रास के सीएम बने तो विधान परिषद से आए थे, मोरारजी देसाई बॉम्बे के बने वो भी विधान परिषद से आए थे, इस प्रकार। ठीक है, तो दोनों सदनों से कई बार ऐसे वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो आपको स्टेटमेंट में पूछ लेता है कि क्या ऐसा हो सकता है क्या नहीं हो सकता, तो आप कहेंगे बिल्कुल हो सकता है। ठीक है, मुख्यमंत्री को उसके पद व गोपनीयता की शपथ राज्यपाल दिलाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन कई बार आया है। तो ये मुख्यमंत्री से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट बातें जिनको हमने डिटेल में यहां पर समझा। बिल्कुल टू द पॉइंट नोट्स हैं, सिंपल भाषा में मैंने यहां पर बनाए हैं ताकि आपका एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर हो जाए, आपको चीजें रटनी ना पड़े, सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएं। अब बात करते हैं मुख्यमंत्री के कार्यकाल के बारे में। मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है, ठीक है। सामान्यतः पांच वर्ष के लिए जब तक उसको विधानसभा का समर्थन प्राप्त है तब तक वो अपने पद पर बना रहता है, जैसे ही बहुमत खो देगा अपनी गद्दी से हट जाएगा। पांच वर्ष का उसका काल होता है, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है, यानी राज्यपाल को उसको हटाने का अधिकार है, लेकिन राज्यपाल जैसे नियुक्ति का अधिकार है लेकिन किसी को भी नियुक्त नहीं कर सकता, ऐसे ही हटाने का अधिकार तो है लेकिन अपनी मर्जी से नहीं हटा सकता। राज्यपाल उसे तभी हटा सकता है जब वो विधानसभा में अपना बहुमत खो दे। तो अगर हम कार्यकाल की बात करें, मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता, नॉर्मली पांच वर्ष का होता है, राज्यपाल की इच्छा पर डिपेंड होता है। राज्यपाल उन्हें तभी हटा सकते हैं जब विधानसभा में वो अपना समर्थन खो दे। ठीक है, अगला है वेतन और भत्ता। मुख्यमंत्री, क्योंकि मुख्यमंत्री होते हैं, राज्य सरकार के प्रमुख होते हैं, तो इनको कोई अलग से वेतन भत्ता नहीं दिया जाता। मुख्यमंत्री को भी वही वेतन भत्ते दिए जाते हैं जो विधानसभा के या विधानमंडल के किसी नॉर्मल सदस्य को दिए जाते हैं। बस कुछ सुविधाएं इनको ज्यादा होती है और पावर इनकी ज्यादा होती है। मुख्यमंत्री के जो वेतन और भत्ते होते हैं, इनका निर्धारण राज्य विधानमंडल के द्वारा किया जाता है। जैसे केंद्र स्तर पे प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद के वेतन और भत्ते कौन डिसाइड करती है? संसद। ऐसे ही राज्य में यह विधानमंडल करता है। देखिए, विधानमंडल हर राज्य में नहीं है। जो विधानमंडल होता है आपका, वो विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल से मिलकर बनता है। अब कुछ राज्यों में विधान परिषद नहीं है, तो कुछ राज्यों में जो विधानमंडल है वो विधानसभा और राज्यपाल को भी कहते हैं। ठीक है, अगले वीडियो में हम राज्यों की विधानसभा और विधान परिषद से संबंधित जो महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं, महत्वपूर्ण बातें हैं, उनको कवर करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री की शक्तियां और कार्य। अब इनकी कुछ शक्तियां हैं, कार्य हैं, उनको देखते हैं। पहला है मंत्रियों के विभागों का वितरण और फेरबदल, फेरबदल करता है। तो मंत्रियों को कौन सा विभाग किसको मिलेगा और उनके अगर विभागों का बंटवारा करना हो, फेरबदल करना हो, कौन करेगा? मुख्यमंत्री का ये काम है, उनकी शक्ति है। मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता भी मुख्यमंत्री करता है। किसी भी मंत्री को बर्खास्त या उसका इस्तीफा यह भी कौन ले सकता है? मुख्यमंत्री करता है। बर्खास्त के लिए वो राज्यपाल को कहेगा और इस्तीफे के लिए उसको सलाह दे सकता है कि वो अपना इस्तीफा राज्यपाल को दे दे। इस्तीफा हो चाहे बर्खास्त हो, करेगा राज्यपाल, लेकिन कहेगा कौन, सिफारिश कौन करेगा, सलाह कौन देगा? मुख्यमंत्री। खुद इस्तीफा देकर पूरी मंत्रिपरिषद बर्खास्त करवा सकता है मुख्यमंत्री। कई बार यह क्वेश्चन आ जाता है कि किसी राज्य के अगर सीएम ने इस्तीफा दे दिया तो क्या मंत्रिपरिषद को भी इस्तीफा देना होगा? बिल्कुल देना होगा। सीएम के इस्तीफे के साथ ही मंत्रिपरिषद भी बर्खास्त हो जाती है। राज्यपाल को सूचना प्रदान करना, यह भी महत्वपूर्ण कार्य है किसी भी मुख्यमंत्री का। यही चीज मैंने आपको शुरुआत में कही जो इस टॉपिक से आपके क्वेश्चन बनते हैं। केंद्र स्तर पर राष्ट्रपति को सूचनाएं देने का दायित्व किसका है, कर्तव्य किसका है? प्रधानमंत्री का है। कौन सा आर्टिकल कहता है? आर्टिकल 78। और राज्यों में यह दायित्व राज्यपाल के प्रति मुख्यमंत्री का है और यह कहता है आर्टिकल 167। बस यही दो आर्टिकल्स का डिफरेंस है, पावर दोनों में एक है। यह केंद्र स्तर पर प्रधानमंत्री के दायित्व बताता है, यह राज्य स्तर पर मुख्यमंत्री के दायित्व बताता है। ठीक है, जैसे प्रधानमंत्री राष्ट्रपति और संसद के प्रति उनके बीच में संवाद की कड़ी होता है, उसी प्रकार राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच में, विधानमंडल के बीच में संवाद की कड़ी मुख्यमंत्री होता है। ठीक है, अगला है राज्यपाल को विधानसभा का सत्र बुलाने, उसे स्थगित करने के संदर्भ में सलाह देता है मुख्यमंत्री, और राज्यसभा को कभी भी वो विघटित करवा सकता है सलाह देकर। सभा पटल पर सरकार की नीतियों की घोषणा करता है मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री राज्य योजना बोर्ड का अध्यक्ष होता है।
जो राज्य योजना बोर्ड होता है उसका अध्यक्ष सीएम होता है। इसके अलावा जो अंतर्राज्यीय परिषद होती है, राष्ट्रीय विकास परिषद होती है, उन सबका मेंबर भी होता है मुख्यमंत्री, इसको ध्यान रखेंगे। और अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। वह राज्य सरकार का मुख्य प्रवक्ता होता है, जो मुख्यमंत्री होता है मुख्य प्रवक्ता होता है राज्य सरकार का। आपातकाल के दौरान राजनैतिक स्तर पर वह मुख्य प्रबंधक होता है। तो मुख्य प्रबंधक कौन होता है इमरजेंसी के दौरान? सीएम होता है किसी भी राज्य का। तो सीएम से जुड़े हुए कुछ विशेष पॉइंट्स हमने यहां पर देखे, उनकी पावर, उनकी शक्तियों को लेकर के। तो सबसे पहले हमने सीएम के बारे में बात करी कि सीएम कैसे बनते हैं, नियुक्त होते हैं, कौन सा आर्टिकल कहता है। फिर हमने उनकी शपथ, उनके वेतन और उनकी शक्तियों के बारे में, कार्यों के बारे में बात करी और एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमने देखा, आर्टिकल 167। अब बात करते हैं राज्य की मंत्रिपरिषद के बारे में। मंत्रिपरिषद को लेकर दो आर्टिकल्स हैं जिनके बीच में हमेशा कंफ्यूजन होता रहता है, आर्टिकल 163 और आर्टिकल 164। देखिए, आर्टिकल 163 में मंत्रिपरिषद के गठन का प्रावधान किया गया है कि एक मंत्रिपरिषद होगी और आर्टिकल 164 में उसके गठन का तरीका बताया गया है कि मंत्रिपरिषद का गठन राज्यपाल करेंगे सीएम की सलाह पर। तो दोनों में आपने कंफ्यूजन नहीं करना है, दोनों आर्टिकल अलग-अलग हैं। मंत्रिपरिषद के बारे में संविधान में डिटेल से नहीं बताया गया है कि मंत्रिपरिषद ऐसी होगी वैसी होगी। केवल दो आर्टिकल है जो मंत्रिपरिषद से संबंधित हैं। एक 163 जो उसके गठन का प्रावधान करता है कि राज्यपाल को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, और एक आर्टिकल 164 जो उसके गठन की व्यवस्था करता है कि कैसे मंत्रिपरिषद बनेगी। राज्यपाल पहले मुख्यमंत्री को बनाएंगे, नियुक्त करेंगे और फिर उसकी सलाह पर मंत्रिपरिषद बनेगी। I hope आपका दोनों आर्टिकल में अब कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। सिंपल भाषा में पद का प्रावधान यानी मंत्रिपरिषद के गठन का प्रावधान तिरसठ में है और गठन चौसठ में है, ठीक है। अब इससे जुड़ी कुछ बातें हैं, उनको देखिए। अनुच्छेद 163 के अनुसार राज्यपाल की सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी और इसका प्रमुख मुख्यमंत्री होगा, यह कहता है आर्टिकल 163। जैसे हमने राज्यपाल वाले वीडियो में भी कवर किया था ना, दो आर्टिकल थे, एक आर्टिकल 153 और एक आर्टिकल 155। आर्टिकल 153 कहता है राज्य में राज्यपाल होगा और आर्टिकल 155 राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताता है कि उसकी नियुक्ति कैसे होगी। बस वही आर्टिकल 163 और 64 में आपका डिफरेंस है। राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करेगा, यह कहता है आर्टिकल 164। जो मंत्रिपरिषद होती है ये राज्य की विधानसभा के प्रति, ध्यान रखना यहां पर विधानमंडल नहीं लिखा है क्योंकि विधानमंडल में विधान परिषद भी आती है।
मंत्रिपरिषद केवल विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। इसको केंद्र के साथ कंपेयर करते हुए चले, जैसे केंद्र में जो मंत्रिपरिषद होती है भारत सरकार की, वो संसद के प्रति तो होती है, लेकिन अगर आपको ऑप्शन में लोकसभा दे दे तो आप उसी को टिक करेंगे। इसी प्रकार विधानमंडल भी होता है, लेकिन अगर आपको विकल्प में विधानसभा आ गया तो आप पर्टिकुलर उसी को यहां पर टिक करेंगे। यह बात भी एक में बताई गई है। मंत्रिपरिषद से संबंधित उसकी नियुक्ति, उसकी शपथ, उसका वेतन, उसका गठन, उत्तरदायित्व, वो सारी बातें एक में कही गई हैं। इस चीज को भी ध्यान रखना। तो सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी, ये कोई अलग सी जगह पर नहीं बताया गया है, एक में ही इसको कहा गया है। इसके अलावा सामूहिक रूप से तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी है, व्यक्तिगत रूप से जो मंत्री होते हैं वो राज्यपाल के प्रति उत्तरदायी होते हैं, ये कहता है एक का पहला खंड। तो आपको ये दोनों बातें याद करनी है। सामूहिक रूप से पूछेगा मंत्रिपरिषद, आप कहेंगे विधानसभा, और व्यक्तिगत रूप से पूछेगा आप कहेंगे राज्यपाल। जैसे केंद्र में व्यक्तिगत तौर पर सभी मंत्री राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं और सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, केंद्र की तरह राज्य में भी मंत्रियों की तीन श्रेणियां होती हैं, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री। और जो आपका मंत्रिमंडल बनता है, मंत्रिमंडल में आपके कैबिनेट मंत्री शामिल होते हैं और इनके साथ सीएम होते हैं। तो सेम जैसा केंद्र में प्रोसेस है यहां पर, वही व्यवस्था यहां पर भी है। राज्य में भी तीन होते हैं, इनका जो वरीयता क्रम है वो यही है, सबसे ऊपर कैबिनेट मंत्री आते हैं, फिर राज्य मंत्री और फिर उपमंत्री। इनके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं, कैबिनेट मंत्रियों के बारे में, राज्य मंत्री के बारे में, तो आप केंद्र वाला वीडियो हमारा देख सकते हैं जिसमें हमने इनको डिटेल में देखा था। बस इतना ध्यान रखना, इन तीनों को मिलाकर आपकी मंत्री परिषद बनती है। ठीक है, और सिर्फ कैबिनेट मंत्रियों को मुख्यमंत्री के साथ मिलाने पर आपकी मंत्रिमंडल बनता है। ठीक है, उस वीडियो में हमने मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में अंतर भी देखा था कि इनमें डिफरेंस होता क्या है। राज्य में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी। बहुत बार यह क्वेश्चन आता है कि किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री समेत कुल कितने मंत्री आप बना सकते हैं, तो विधानसभा के कुल सदस्य संख्या के 15% से ज्यादा मंत्री नहीं हो सकते मुख्यमंत्री समेत। इस चीज को ध्यान रखना। अगर किसी राज्य में विधानसभा में सदस्यों की संख्या कम है तो वहां पर आपको कम से कम 12 मंत्री बनाने होंगे। ठीक है, यानी ज्यादा से ज्यादा आपके 15% तक हो सकते हैं विधानसभा के, और कम से कम 12 मंत्री होने चाहिए। इस चीज को ध्यान रखेंगे। इसको ऐसे में समझिए, मान लीजिए किसी राज्य में विधानसभा में 60 सीटें हैं। अब 60 का अगर आप 15% निकालें तो यह आपका लगभग 9 के करीब बैठेगा। दूसरी कंडीशन है 12 से कम नहीं हो सकते, तो ऐसे राज्यों में जहां पर 15% 12 से कम आ रहा है वहां पर 12 मंत्री होने चाहिए।
और अगर ज्यादा आ रहा है, जैसे किसी राज्य में 20 आ रहा है, किसी राज्य में 25 आ रहा है, तो वहां पर आपको 15% वाला फॉलो करना है। ये दो क्राइटेरिया जो आपको ध्यान में रखने हैं, कई बार इनको लेकर क्वेश्चन आता है। इस प्रावधान को इक्यानवे संविधान संशोधन विधेयक 2003 के द्वारा जोड़ा गया। हाल ही में पेपर में पूछा गया था कि किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा मंत्रिपरिषद के आकार को 15% में तक सीमित किया गया है। यह है आपका इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003। केंद्र में भी मंत्रिपरिषद का जो आकार होता है वो 15% से ज्यादा नहीं होता, ठीक है। मंत्रिपरिषद के अगर हम कार्यकाल की बात करें तो पहली बैठक से लेकर 5 वर्ष तक इनका नॉर्मली कार्यकाल होता है। जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है तब मंत्रिपरिषद भंग हो जाती है। इस चीज को भी ध्यान रखना, राष्ट्रपति शासन के दौरान मंत्रिपरिषद भंग हो जाती है, खत्म हो जाती है, ठीक है। मुख्यमंत्री के अनुरोध पर मंत्रिपरिषद को कभी भी भंग किया जा सकता है। तो मंत्रिपरिषद का हमने कार्यकाल देखा कि बैठक से, पहली बैठक से 5 वर्षों तक होता है। जब राज्य में राष्ट्रपति शासन लगता है तो मंत्रिपरिषद भी भंग हो जाती है और मुख्यमंत्री कभी भी इसको भंग करवा सकता है। अब हम यहां पर जो हमने बातें ऊपर पढ़ी उन्हीं को एक क्विक रिवाइज करेंगे और राज्य कार्यपालिका से संबंधित जो महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं उनको यहां पर कवर करेंगे। कार्यपालिका से जुड़े ज्यादा आर्टिकल नहीं है, लेकिन जो आपके इंपॉर्टेंट हैं उनको हम यहां कवर कर जाएंगे। सबसे पहले हमने आर्टिकल 163 के बारे में बात करी थी। 63 क्या कहता है? राज्यपाल को सलाह और सहायता देने के लिए मंत्रिपरिषद के गठन यहां पर किया जाएगा। उसके गठन के बारे में बताया गया है कि ये पद होगा। इस चीज को ध्यान रखना कि राज्यपाल को सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी। इसी पे, इसी पॉइंट के साथ एक बिंदु और नोट कर लीजिए, जो ये सलाह या सहायता यहां पर राज्यपाल को देंगे मंत्रिपरिषद, ये आपके न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत नहीं आती है। यानी मंत्रियों ने राज्यपाल को क्या सलाह दी, क्या सिफारिश दी, इसको लेकर आप कोर्ट में नहीं जा सकते, जैसा हमने केंद्र वाले वीडियो में भी देखा था। अगला आर्टिकल है आर्टिकल 164। आर्टिकल 164 मंत्रियों से संबंधित अन्य प्रावधान करता है। अन्य प्रावधान यानी इनकी नियुक्ति, वेतन, भत्ते, शपथ योग्यता, उत्तरदायित्व, कार्यकाल, ये सब बताया गया है आर्टिकल 164 में, ठीक है। आर्टिकल 165 इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के साथ हम महाधिवक्ता को कवर कर जाएंगे। राज्यपाल द्वारा महाधिवक्ता की नियुक्ति। जो महाधिवक्ता होता है राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है किसी भी राज्य का महाधिवक्ता। जैसे भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी महान्यायवादी होता है, राज्यों में ये महाधिवक्ता होता है।
महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल करता है आर्टिकल 165 के तहत। यह आर्टिकल बहुत बार पेपर में आया है। यह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत कार्य करता है, यानी महाधिवक्ता का कार्यकाल निश्चित नहीं है, यह राज्यपाल की इच्छा पर डिपेंड करता है, उसके अनुसार अपने पद पर बना रहता है। महाधिवक्ता बनने के लिए अर्हता क्या है? तो हाईकोर्ट के न्यायाधीश नियुक्त हो सकता हो, कोई ऐसा व्यक्ति जो हाईकोर्ट का जज बन सकता हो, उस व्यक्ति को महाधिवक्ता बना सकते हैं। महाधिवक्ता को विधानमंडल की कार्यवाही में भाग लेने, बोलने की शक्ति होती है, लेकिन मतदान वो नहीं कर सकता। कई बार ये क्वेश्चन आपने देखा होगा पेपर में, एक कथन दे देता है कि इनमें से किसे विधानसभा की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है, बोलने का अधिकार है, मतदान का अधिकार नहीं है, तो वो है आपका महाधिवक्ता। महाधिवक्ता को वे सभी विशेषाधिकार व वेतन भत्ते प्राप्त होते हैं जो विधानमंडल के किसी सदस्य को होते हैं, यानी जो अधिकार विधायक को मिलते हैं वही अधिकार सारे महाधिवक्ता के होते हैं। तो दो तीन बातें महाधिवक्ता को लेकर आपने याद कर लेना है। ये आर्टिकल 165 के तहत राज्यपाल द्वारा नियुक्त होता है। दो क्वेश्चन आपके ये बने। राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, इसके अलावा राज्यपाल की इच्छा पर अपने पद पर बना रहता है, कोई निश्चित कार्यकाल इनका नहीं है। और चौथा, हाईकोर्ट का जज बन सके ऐसी योग्यता होनी चाहिए। विधानमंडल में बोल सकता है, भाग ले सकता है, कार्यवाही में वोट नहीं कर सकता, और वो सारे विशेषाधिकार प्राप्त होते हैं जो किसी विधायक को होते हैं। ठीक है, अगला है आर्टिकल 166। आर्टिकल 166 राज्य सरकार द्वारा कार्यवाही संचालन के बारे में बताता है कि राज्य सरकार की जो कार्यवाही होगी कैसे होगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर बस यही है कि राज्य सरकार की सारी जो कार्यवाही होती है वो राज्यपाल के नाम से होती है। बस आपने इस पॉइंट को याद करना है। इस बात को आप जानते हैं किस आर्टिकल में यह बात कही गई है, आर्टिकल 166 में। अगला है आर्टिकल एक सौ सड़सठ। आर्टिकल एक सौ सड़सठ मुख्यमंत्री का राज्यपाल को सूचना प्रदान करने का कर्तव्य है। जैसे हमने ऊपर बात करी ना, 78 में पीएम का दायित्व है राष्ट्रपति को इंफॉर्मेशन देने का, एक सौ सड़सठ के तहत सीएम का दायित्व है राज्यपाल को इंफॉर्मेशन देने का। तो ये आर्टिकल पेपर में आता है। और अंतिम जो आर्टिकल है राज्य कार्यपालिका से जुड़ा हुआ वो 177 है। 177 सदन के संबंध में मंत्रियों के अधिकार से संबंधित है। सदन के संबंध में मंत्रियों के क्या-क्या अधिकार हैं वो 177 बताता है। सदस्यों की हम बात नहीं कर रहे, हम मंत्रियों की बात कर रहे हैं। आर्टिकल 177 कहता है कोई भी मंत्री सदन के किसी भी भाग में, चाहे विधान परिषद हो, विधानसभा हो, वहां पर कार्यवाही में भाग ले सकता है, बोल सकता है, लेकिन वोट वो उसी सदन में करेगा जहां का मेंबर है। ये बातें मंत्रियों के बारे में कौन से आर्टिकल में कही गई हैं? 177 में कही गई हैं। महाधिवक्ता को भी यही अधिकार है, लेकिन मंत्रियों को भी कई बार आता है ना क्वेश्चन कि क्या कोई मंत्री उस सदन में बोल सकता है जहां का सदस्य नहीं है? तो आप कहेंगे बिल्कुल कह सकता है। राज्य कार्यपालिका के संबंध में आर्टिकल 177 ये व्यवस्था यहां पर करता है। कई बार ये क्वेश्चन सिर्फ ऐसे आता है, सदन के संबंध में मंत्रियों के अधिकार कौन से आर्टिकल में बताए गए हैं, तो 177 आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो, एक छोटा सा टॉपिक था मुख्यमंत्री, उनकी मंत्रिपरिषद, महाधिवक्ता और महत्वपूर्ण आर्टिकल को लेकर के। मैंने एक एक पॉइंट को आपको डिटेल में समझाया, आसान भाषा में समझाने का प्रयास किया। जो महत्वपूर्ण आर्टिकल्स थे उनको हमने बिल्कुल टू the point के नोट से यहां पर कवर किया। अगले वीडियो में हम विधानसभा और विधान परिषद के बारे में बात कर जाएंगे डिटेल में। इनको लेकर, इनके आर्टिकल्स को लेकर बहुत सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं और फिर हम न्यायपालिका की तरफ यहां पर चले जाएंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। Thank you friends.